नमस्कार में पूजा वशिष्ट वन इंडिया हिंदी में आप सभी का स्वागत करती हूँ चारा गोटाले में सजा काट रहे आर्जेटी चीफ लालू यादफ की संसत बेटी मीशा भार्दी ने मनी लॉंडरिंग की जाज का सामना कर रही कमपनी को चलाने का ठीक रापती अमृत सीये पर फूड़ा है जब एडी ने पूछ ताच की तो उन्होंने बताया कि कमपनी के रोजमर्णा के कामकाज उनके पती शैलेश और सीये स्वर्गे संदीव शर्मा ही देखते थे इस के साथ ही शैलेश कुमार ने एडी को बयान दिया है कि वो कमपनी के मैनेजर और अन्य गर्मचारियों को निРदेश देने जैसे कामों को देखते थे हलागे प्रवर्तन निदेशाले का कहना है कि मीसा और उनके पती शेलिश कुमार दोनों ने मुखोटा कमपनियों के जरीए एक दशम लफ दो करोण रुपे की मनी लॉंडरिंग की साज़िश की है बिहार के पूर मुखे मंतरी लालू यादव की बेटी और उनके पती के खिलाफ ईडी ने आरोप पत्र पिछले साल दिसंबर में दाखिल किया था इसमें कहा गया है कि अपराद से जुटाए गए धन से ये दोनों भी सक्रिय रूप से संबंद रहे और इस मामले के पक्ष में हैं इसलिए मनी लॉंडरिंग अपराद के दोशी है ये मामला मीसा भारती और उनके पती द्वारा अपनी कंपनी मिशल पैकर्ज और प्रिंटर प्राइवेट लिमिटेड के नाम पर दिली में एक फार्म हाउस की खरीद से जुड़ा है इस मामले में निदेशाले मीसा भारती से पूछ ताच कर चुका है इडिके अनुसार मीसा का कहना है कि कंपनी और उसके द्वारा खरीदे गए फार्म हाउस संबंधी सवालों का जवाब मीसा के पती और दिवंगत सीए ही बहता तरीके से दे सकते हैं आरोपे की वर्ष दोजार राट और नौ में इसके लिए एक देशंब लव दो करोन रुपे मनी लॉंडरिंग के जरीए इस्तिमाल किये गए खबर पर फिलाल इतना ही देश दुनिया राजनीती और खेल जगत से जुड़ी अन्ने खबरों को देखने के लिए लॉगिन कीजिए वन इंडिया हिंदी चैमर